नमस्कार दोस्तों, मैं AJAY KUMAR, आप देख रहे हैं उज्जवल दिशाएँ। दोस्तों, आज हम बताएँगे कि अगर आपकी जीएफ या वीएफ आपको किसी तरह से ब्लैकमेल करता है तो आप उसके खिलाफ क्या एक्शन ले सकते हैं। उससे पहले दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर करें। तो दोस्तों, आइए हम जानते हैं कि अगर आपका बीएफ या आपकी जीएफ किसी तरह से आपको ब्लैकमेल करती है, जैसे फ़ोटो के माध्यम से या वीडियो के माध्यम से, या उसका उल्टा भी हो सकता है, जैसे बॉयफ्रेंड अगर ब्लैकमेल कर रहा है अपनी गर्लफ्रेंड को फ़ोटो के माध्यम से या वीडियो के माध्यम से, तो आपको उसके खिलाफ क्या एक्शन ले सकते हैं।
क्या ही अश्लील तस्वीरें सोशल मीडिया पे वायरल।
सबसे पहले घबराना नहीं।
तो ऐसे मामलों में तो सबसे पहले आपको घबराना नहीं है, क्योंकि हमारे आईपीसी में आईपीसी सेक्शन 503 है, जो कि कहता है कि किसी व्यक्ति के द्वारा किसी व्यक्ति को ठेस पहुँचा, उसके सम्मान को ठेस पहुँचाया जाता है या उसकी रेपुटेशन के डैमेज करने की कोशिश की जाती है, तो ऐसे में 503 के तहत आप उसके खिलाफ शिकायत दर्ज करा सकते हैं और शिकायत दर्ज करा के मुकदमे की जांच करवा सकते हैं। दोस्तों, कई बार क्या होता है कि आप शिकायत दर्ज कराने के लिए थाने जाते हैं, लेकिन थाने में उल्टा आपके ऊपर ही धमका कर या रौब दिखाकर आपके ऊपर ही मुकदमा दर्ज करा दिया जाता है। तो ऐसे में स्थिति में भी आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमारे सीआरपीसी सेक्शन 482 में उसके तहत आप हाई कोर्ट जाके अपनी शिकायत को रद्द करने की कोशिश करवा सकते हैं। लेकिन दोस्तों, कई मामलों में यह भी देखा जाता है कि आपको डरा धमका के किसी कागज़ पे साइन करा लिया गया या किसी एफिडेविट पे कुछ भी लिखवा लिया गया, फिर उसी के बेस पे आपको ब्लैकमेल किया जाता है। तो अब आपको क्या करना चाहिए? ऐसे में भी आपको घबराना नहीं है, क्योंकि जो चीज़ें ज़बरदस्ती कराई जाती हैं, डरा धमका कर कराई जाती हैं, वो चीज़ें आप पे बाइंडिंग नहीं होती, वो चीज़ें आप पे बाध्य नहीं होती है, क्योंकि हमारा आर्टिकल 21 जो कि right to life and liberty के खिलाफ माना जाता है, इसलिए ज़रूरी नहीं है कि आप इन चीज़ों को मानें और उल्टा आप उसके खिलाफ कंप्लेन भी दर्ज करा सकते हैं। तो दोस्तों, जानकारी कैसी लगी? अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।